Everyone, I hope you all are very well. I am Mayank Agrawal. आज हम इस वीडियो में कंप्लीट the Hindu newspaper का एनालिसिस करेंगे। सबसे फर्स्ट और इम्पॉर्टेंट जो आर्टिकल है उसमें बात की गई है कि जो लश्कर ए तोयबा कमांडर है उसको फाइव इयर्स का जो जेल टर्म है वो दिया गया है फॉर टेरर फाइनेंसिंग। तो ये जो सारा केस है इसमें जो ये लश्कर ए तैयबा का जो कमांडर है जकीर रहमान लखवी, उसको फाइव इयर्स का जो जेल टर्म है पाकिस्तान का जो एंटी टेररिज्म कोर्ट है उसने दिया है टेरर फाइंडिंग केस में। अब ये जो है इसको जो दिया गया है सज़ा जो दी गई है, amidst mounting, uh, mounting international pressure on Islamabad to bring to justice terrorist roaming free in a country. अब ये जो केस है वो इसके बेसिस पे लॉन्च किया गया है क्योंकि जो इंटरनेशनल प्रेशर है पाकिस्तान के ऊपर वो कंटिन्यूसली इंक्रीज़ हो रहा है, क्योंकि पाकिस्तान बेस्ड जो टेरर ग्रुप हैं उनको पाकिस्तान की गवर्नमेंट ओपनली सपोर्ट करती है, लेकिन जो एफ ए टी एफ की मीट है फरवरी में, तो उसके पहले जो F A T F means financial action task force की जो मीट है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की जो मीट है वो फरवरी में है, तो उसके पहले जो उनको एजेंडा 27 पॉइंट का एजेंडा दिया गया था पाकिस्तान को, एफ ए टी एफ ने दिया था, तो उस पर पाकिस्तान को वर्क करना है, तो उसके बेसिस पे पाकिस्तान ने इसको जो है वो जेल में डाला हुआ है। अब यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट हो जाता है एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो है F A T F. F A T F जो है उसको 1989 में जो पेरिस में जी सेवन की समिट हुई थी उसमें जो है वो बनाया गया था। इसके टोटल 36 मेंबर्स हैं। उसमें जो मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस हैं या जो टेरर फाइनेंसिंग है, मनी का यूज़ जो है आतंकवादी गतिविधियों में किया जाता है, तो उसके बेसिस पे जो डिफरेंट कंट्रीज़ है उनको जो ये वॉच डॉग है वो वॉच करता है। ये एक इंटरनेस इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है। साथ ही साथ इसमें जो है दो कंट्रीज़ अभी जो है वो ब्लैक लिस्ट में है। अगर एक कंट्री जो है वो ब्लैक लिस्ट हो जाती है तो उसके जो संबंध अदर कंट्रीज़ के साथ हैं वो काफ़ी हद तक जो है वो बहुत ज़्यादा टेंस हो जाते हैं, क्योंकि उससे जो ट्रांजैक्शन है रिलेटेड वो भी काफ़ी कम हो जाता है। तो अभी जो नॉर्थ कोरिया और साथ में जो ईरान है वो इसकी जो है वो ब्लैक लिस्ट में है, और पाकिस्तान के साथ साथ काफ़ी सात या आठ कंट्रीज़ जो हैं वो ग्रे लिस्ट में हैं, और पाकिस्तान जो है ब्लैक लिस्ट में जा सकता है। तो उसके बेसिस पे पाकिस्तान ने अपनी ये एक्टिविटी की है। तो एक बार नोट्स के बेसिस पे एफ ए टी एफ को देख लेते हैं। आप ये नोट्स एक्सेस कर सकते हैं, कमेंट में डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो है UPSC general studies paper two का एक टॉपिक है। ये एक इंटरने inter governmental policy making body है, जिसका मेन काम ये है कि वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड इस्टेब्लिश करना चाहती है, जिससे कि मनी लॉन्ड्रिंग मतलब कि जो पैसे का जो यूज़ है वो गलत पर्पसेस के लिए ना किया जाए, साथ में जो टेरर फाइनेंसिंग है उसको रोका जाए। दूसरा 1989 में जो जी सेवन समिट हुई थी पेरिस में, उसके बेसिस पे इसको बनाया गया था। अब इसमें 36 कंट्रीज़ होती हैं, इंडिया एक मेंबर है और एफ ए टी एफ का जो सेक्रेटरीट है, जहाँ पे ओ ई सी डी का सेक्रेटरीट है, वहीं पे ही है। अब यहाँ पे सबसे पहले इसको जो है इनिशियली बनाया गया था मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस से फाइट करने के लिए, बट जो 2001 में जो अटैक हुआ था उसके बाद से इसको जो है टेरर फाइनेंसिंग के ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए भी जो है वो काम में लगाया गया। अब इसके जो मेन ऑब्जेक्टिव हैं वो स्टैंडर्ड सेट करता है, प्रमोट करता है effective implementation of legal, regulatory and operational measure for combating money laundering, terror financing and other related threat to integrity of the international financial system. ये सारे कुछ इसके काम हैं। अब यहाँ पे ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी को जो है टू कंट्रीज़ जो है एफ ए टी एफ की ब्लैक लिस्ट में थे, जैसे North Korea and Iran. Second F A T F की जो ग्रे लिस्ट है उसमें भी Albania, Bahamas, Barbados, Botswana, Cambodia, Ghana, Iceland, Jamaica, Mauritius, Mongolia, Myanmar, Nicaragua, Pakistan, Panama, Syria, Uganda, Yemen and Zimbabwe, ये कुछ कंट्रीज़ हैं जो ग्रे लिस्ट में हैं। अब यहाँ पे सेकेंड जो है centre turns to S C as talks with farmers fail to break deadlock. Farmers के साथ जो टॉक थी उसमें कोई भी जो है स्टैंड स्टिल पॉइंट नहीं मिल पा रहा है, जिसकी वजह से जो सेंटर गवर्नमेंट है वो अब एससी सुप्रीम कोर्ट में गई है। नेक्स्ट हियरिंग उसकी जो है फिफ्टीन जनवरी को है और जो कि इलेवन जनवरी को होने वाली थी। अब यहाँ पे यूनियन लीडर्स हैं तो सेंटर को उन्होंने बोला है, सेंटर टोल्ड देम कि इशू जो है वो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ही जो है वो रिजॉल्व किया जा सकता है। अब जो सेकेंड बात है कि जो पीएम है वो मीटिंग करने वाले हैं डिफरेंट सीएम्स के साथ। वैक्सीनेशन जो प्रोग्राम है, वर्ल्ड का सबसे बड़ा वैक्सीनेशन प्रोग्राम जो रोल आउट किया जाना है, तो उसके बेसिस पे जो पीएम है वो मीट करने वाले हैं। जो drug controller general of India है उन्होंने जनवरी थ्री को ग्रांट किया था restricted emergency use authorisation for Serum Institute of India Covishield और जो भारत बायोटेक है हैदराबाद बेस्ड उसकी कोवैक्सीन, ये दो जो वैक्सीन्स हैं इसको जो है वो इमरजेंसी यूज़ अप्रूवल दिया था। अब यहाँ पे वैक्सीन का जो रोल आउट होना है उसमें 736 डिस्ट्रिक्ट जो हैं 33 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी की, उनको इसमें ज्वाइन किया गया है। अब यहाँ पे बहुत सारी स्टेट्स ऐसी हैं जिनने सॉफ्टवेयर के रिगार्डिंग अपनी कंसर्न बताई है, कनेक्टिविटी, ब्रॉडबैंड इश्यूज़, अब यहाँ पे जिनको आज देखा जाएगा, ये बात की जा रही है। नेक्स्ट बात की जाए तो over half of army personnel under severe stress says study. यहाँ पे एक ग्रुप है जिस जिसका नाम है यूनाइटेड सर्विस इंस्टीट्यूशन इंडिया, एक सर्विस थिंक टैंक है, मतलब वो सर्विसेज में रहने वाले जो पर्सनल हैं या सर्विसेज में होने वाली कठिनाइयाँ हैं उनके बारे में जो है वो एक थिंक टैंक है। तो उसका कहना है कि आधे से ज़्यादा जो पर्सनल हैं वो एक तरह से सीवियर स्ट्रेस में रहते हैं, बिकॉज़ उनको हमेशा ही जो है ज़्यादातर टाइम जो है काउंटर इंसर्जेंसी, मतलब अदर कंट्रीज से जो लोग अपनी कंट्री में इंसर्जेंट्स आते हैं, दूसरा जो काउंटर टेररिज्म है उस वाले ऑपरेशन में जो है वो काम करते रहते हैं, जिसके बेसिस पे उनको बहुत ज़्यादा ही एक तरह से जो है वो प्रेशर होता है। अब यहाँ पे क्या मैनेजमेंट आखिर उस स्ट्रेस का किया जा सकता है, तो स्टडी जो है वो हाईलाइट करती है बहुत सारे मैनेजमेंट मेजर जो हैं आर्मी ने जो इम्प्लीमेंट किए हैं और डिफेंस मिनिस्ट्री ने इम्प्लीमेंट किए हैं लास्ट फिफ्टीन ईयर्स में, उनसे जो है काफ़ी हद तक फ़ायदा नहीं हुआ। अब यहाँ पे इनडिसिप्लिन के जो केसेस हैं वो भी बढ़ रहे हैं, unsatisfactory state of training, inadequate manage maintenance of equipment और जो लो मोरल है, मोटिवेशन है, इसकी एक तरह से कमी है, जिसकी वजह से जो है कम्बैट प्रिपेयर्डनेस और ऑपरेशनल परफॉर्मेंस जो है वो धीरे-धीरे कम होती है, उस पर फ़र्क पड़ता है। अब यहाँ पे बात की जाए सुप्रीम कोर्ट जो है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, उन्होंने बात की है कि इंडिया जो है वहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है वो फॉरेस्ट रिलेटेड जो फॉरेस्ट ऑफिसर्स हैं उनसे रिलेटेड जो क्राइम हैं वो सबसे ज़्यादा होते हैं। यहाँ पे जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने बताया कि जो भी इसमें जो प्रोसीड्स होता है वो मिलियंस ऑफ डॉलर्स में होता है फॉरेस्ट प्रोड्यूस का, तो क्या ईडी या सीबीआई की कोई एक ऐसी आर्म बनाई जा सकती है जो सिर्फ इसी बात पे काम करे कि किस तरह से जो फॉरेस्ट है उसमें जो है वो इंटरनेशनल क्राइम कमिट किया जा रहा है। अब यहाँ पे बात की जाए कि एक सेपरेट जो है वाइल्ड सेपरेट विंग होना चाहिए, वाइल्ड लाइफ डिवीज़न होना चाहिए एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की, जिससे जिसमें जो है वो क्लीन ऑफिशियल्स हों, जिससे कि ट्रैक किया जा सके, इन्वेस्टिगेट किया जा सके जो भी क्राइम्स हैं पोचर्स करते हैं, और साथ में जो है उनके क्राइम करने से जो भी प्रोसीड्स गवर्नमेंट को मिलते हैं उनको कैसे सेटल किया जा सकता है। तो ये बात उन्होंने की है कि क्या कोई सेपरेट विंग बनाई जा सकती है ईडी के द्वारा, जो कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है। तो ये बात यहाँ पे की जा रही है कि जो कुछ स्टेट्स हैं जैसे कि आसाम, वहाँ पे जो पुलिस पर्सनल हैं, फॉरेस्ट ऑफिसर्स हैं, वो वेल इक्विप्ड हैं सारी चीज़ों से। बट बात की जाए मध्य प्रदेश, कर्नाटका, तेलंगाना, इन इन स्टेट्स में जो फॉरेस्ट ऑफिसर्स हैं वो सिर्फ जो है वो लाठी का यूज़ करते हैं, उनको जो है वो गन नहीं प्रोवाइड की जाती, जो है इफ़ेक्टिवली उनको इक्विप नहीं किया जाता है डिफरेंट जो चीज़ें हैं उनसे, तो उनकी जो लाइफ है वो एक अंडर थ्रेट जो है वो रहती है। अब जो नेक्स्ट सिटी पेज है, यहाँ पे वही सब कुछ जो फार्मर का प्रोटेस्ट चल रहा है उसी के ऊपर ये बात की जा रही है। अब यहाँ पे नेक्स्ट जो फॉर्मर डीजीपी हैं वो जो है सीआईएसएफ जो सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी जो फोर्स है उसके जो है वो चीफ बने हैं। अब जो सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स है उसमें 1.62 लाख जो पर्सनल होते हैं, जो इंडिया की जितनी भी इंडस्ट्रियल यूनिट्स हैं या डिफरेंट जो आ, कोई भी प्लांट्स हैं उन सारी चीज़ों की सुरक्षा करते हैं, तो वो उनके जो हेड हैं वो मिस्टर जायसवाल को बनाया गया है, जो पहले अदर कैपेसिटी में भी वर्क कर चुके हैं। अब नेक्स्ट यहाँ पे कोई भी ऐसी इम्पोर्टेंट न्यूज़ नहीं है जिसको हम डिस्कस करें। अब बात की जाए तो यहाँ पे government starts talks with IIT on real time sources of pollution. यहाँ पे जो दिल्ली गवर्नमेंट है उसने पहले जो है वो वॉशिंगटन बेस्ड कोई यूनिवर्सिटी है उससे पहले टाई अप किया था, जिससे कि 2018 में उसको क्लियर किया गया था और थ्री मेंबर्स की कमेटी बनाई गई थी रियल टाइम बेसिस पे पता लगाने के लिए कि आखिर पॉल्यूशन कैसे फैल रहा है। बट यहाँ पे बात की जा रही है कि गवर्नमेंट अभी फिर से आईआईटी कानपुर के साथ जो है वो टॉक कर रही है, जिससे कि पता चले कि रियल टाइम सोर्सेज आखिर पॉल्यूशन के क्या हैं, दिल्ली में इतना ज़्यादा जो है वो पॉल्यूशन क्यों है। और दूसरा बात की जाए कि वो जो कंपनी है वॉशिंगटन बेस्ड, उसको ऑलरेडी गवर्नमेंट जो है वो फिफ्टी लाख रुपीज़ पे कर चुकी है और उसकी जो स्टडी है उसके कुछ पॉइंट्स गवर्नमेंट अभी यूज़ कर सकती है अगर गवर्नमेंट ऑल टुगेदर इस जो प्रोजेक्ट है उसको स्क्रैप करके एक न्यू जो आईआईटी कानपुर है उसको देना चाहती है सोर्सेज ऑफ पॉल्यूशन को जानने के लिए। अब यहाँ पे बात की जा रही है बर्ड फ्लू का जो केसेस हैं वो कैपिटल में अभी एक भी कोई केस नहीं है। अब जो बर्ड फ्लू है वो एक एविएज एवियन इन्फ्लुएंजा ए एक बीमारी होती है जो कि बर्ड्स में होती है। कभी-कभी ये एक तरह से जूनोटिक भी होती है जो कि पर्टिकुलरली इंसानों में भी फैल जाती है। तो आगे इसको देखेंगे, नेक्स्ट आर्टिकल में भी बात की गई है इसके बारे में। अब नेक्स्ट बात की जाए नॉर्थ पेज की, तो इसमें कोई भी ऐसी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे एक न्यूज़ है कि four die after consuming spurious liquor in Bulandshahr. UP के जो बुलंदशहर डिस्ट्रिक्ट में जो है फोर पर्सनस की डेथ हो गई बिकॉज जो उन्होंने स्प्यूरियस लिक्विड लिक्विड जो लिकर है वो दो तरह की होती है। एक जो लिकर है वो मैथेनॉल, जिसका यूज़ जो है एक जो लिकर है मैथेनॉल जो कि C H three O H होती है और एक होती है ethanol C two H five O H. तो जो एथेनॉल है वो जो है वो ड्रिंकिंग पर्पस के लिए यूज़ की जाती है, लेकिन जो मैथेनॉल है वो एक तरह से जो है लकड़ी में वार्निश करने के काम में आती है। तो जो कोई भी स्टार्च कंटेन करने वाले या शुगर कंटेन करने वाली चीज़ों को जब फर्मेंटेड किया जाता है उसके बाद जो है अल्कोहल प्रिपेयर की जाती है। लेकिन अगर उसको इलीगली प्रिपेयर किया जाता है तो फिर उसको जो है वो क्लियर नहीं किया जाता, तो जिसके बेसिस पे जो है मैथेनॉल बन जाती है। और अगर मैथेनॉल को कोई पर्सन जो है वो ड्रिंक कर लेता है तो उसकी बॉडी में तुरंत ही जो है फॉर्मिक एसिड प्रिपेयर हो जाता है, जिसके बेसिस पे उसकी डेथ हो सकती है अगर उसको जल्दी से जल्दी जो है वो एथेनॉल प्रोवाइड नहीं की गई एज अ एंटीडोट। अब यहाँ पे कुछ इश्यूज़ हैं कि आखिर जो ये लिकर है वो आखिर क्यों ऐसी प्रिपेयर हो रही है कि जिसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है। पहली बात, गवर्नमेंट जो है उसका टैक्सेस जो एक्साइज ड्यूटी है वो पूरी तरह से बहुत ज़्यादा उस पर इम्पोज की हुई है, जिसकी वजह से लिकर की प्राइस बहुत ज़्यादा हो जाती। तो जो पुअर पर्सन है वो उसको अफोर्ड नहीं कर पाता। और दूसरी तरफ जो पुलिस और जो रेगुलेटरी मैकेनिज़्म है और जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उनका एक तरह से जो नेक्सस होता है उसके बेसिस पे कुछ इलीगल जो लिकर प्रिपेयर की जाती है वो भी इसका मेन कारण है। और तीसरा बात की जाए कि जो पुअर पर्सन है वो उसको अफोर्ड नहीं कर पाते, तो उनको जो मार्केट से आ, कम रेट पे ये जो इलिसिट लिक्वर लिकर जो है वो मिल जाती है, वो इसको आ, जो है वो कंज्यूम कर लेते हैं, जिसके बेसिस पे भी उनकी डेथ हो जाती है। अब बात की जाए नेक्स्ट जो आर्टिकल है इसमें जो कंगना रनावत और उनकी सिस्टर का जो स्टेटमेंट है उसको रिकॉर्ड किया गया सेडिशन केस में। नेक्स्ट यहाँ पे बात की जाए, आसाम ने पूरी तरह से जो पोल्ट्री है उसके इंपोर्ट पे बैन लगा दिया है, क्योंकि जो नॉर्थ ईस्ट में भी बर्ड फ्लू का जो स्केयर है, जो आतंक है, वो धीरे धीरे इंक्रीज़ हो रहा है। तो वहाँ पे एडवाइजरी इशू की गई है कि जो भी पोल्ट्री है उसको वहाँ पे इंपोर्ट नहीं किया जाएगा, अदर स्टेट से मंगाया नहीं जाएगा बेचने के लिए, बिकॉज़ आसाम का जो फेस्टिवल है भाग भोगाली बिहू, वो अभी होने वाला है जनवरी में, जिसके बेसिस पे वहाँ पे जो है फीस्टिंग होती है, दावत होती है, जिसमें जो फाउल है उसको एक तरह से माना जाता है कि वहाँ के लोग कंज्यूम ही करेंगे। लेकिन डक फ्लेग जो है वो त्रिपुरा में ऐसा देखा गया कि वहाँ पे स्टार्ट हुआ है, तो जिसके बेसिस पे एनिमल हस्बेंड्री और वेटनरी डिपार्टमेंट है उनका कहना है कि ये जो चीज़ें हैं अभी एक तरह से उनको इम्पोर्ट नहीं करना चाहिए, जिस टेम्परेरी उस पर बैन लगा दिया है अदर स्टेट से आने वाली पोल्ट्री पे एक प्रिकॉशनरी मेज़र लेते हुए। अब नेक्स्ट एडिटोरियल पेज है, आज सैटरडे है तो नेक्स्ट यहाँ पे इस वाले पेज में जो ग्राउंड ज़ीरो है वो सिचुएशन दिखाई जाती है। और जो फर्स्ट पेज है यहाँ पे बात की जा रही है जो नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने अपना जो ट्यूसडे थर्सडे को जो अपने फ्यूचर एस्पेक्ट्स दिए हैं कि आखिर जीडीपी जो है वो किस तरह से रहने वाली है, उसके ऊपर ये आर्टिकल बात कर रहा है। अब ये जो ये वाला जो आर्टिकल है वो बात कर रहा है सेंट्रल विस्टा जो प्रोजेक्ट है उसमें आखिर क्या ऐसे क्वेश्चंस हैं, क्या ऐसी कमियां हैं जिनको गवर्नमेंट ने अभी तक देखा नहीं है। नेक्स्ट ये वाला जो आर्टिकल है वो बात कर रहा है अभी बदायूं में एलिजिडली एक रेप और मर्डर का जो केस हुआ है फिफ्टी ईयर ओल्ड जो वुमेन है उसके साथ, तो उसमें जो नेशनल कमीशन ऑफ वुमेन है उसके आ, कोई मेंबर ने कोई अपना जो कमेंट दिया है, वक्तव्य दिया है, तो उसके बेसिस पे ये आर्टिकल बात कर रहा है। फिर ये वाला जो आर्टिकल है वो इंडिया और चाइना की जो सिचुएशन है उसके ऊपर बात कर रहा है, इसको डिस्कस नहीं करेंगे। सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं सबसे फर्स्ट जो आर्टिकल जो नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस है उसने अपने प्रोजेक्शन दिए हैं जीडीपी के लिए, वो एक तरह से ज़्यादा ही ऑप्टिमिस्टिक नज़र आ रहा है क्योंकि इकोनॉमी धीरे धीरे ही रिबाउंड हो रही है। बट यहाँ पे जो ऑप्टिमिज्म है नेशनल स्टैटिस्टिकल स्टैटिस्टिकल ऑफिस का वो काफ़ी हद तक काफ़ी ज़्यादा है। तो जो फर्स्ट एडवांस एस्टिमेट इकोनॉमी के आउटपुट का दिया है करंट फाइनेंशियल ईयर में, वो एक इकोनॉमी के बारे में बता रहा है कि इकोनॉमी एक तरह से रोबस्टली बहुत ही जल्दी जल्दी जो है वो पेंडेमिक की वजह से जो उसमें स्लम्प आया था, जो उसमें गिरावट आई थी, उसको पूरा कर रही है। और जो टू क्वार्टर्स में एक बार twenty three point seven percent और एक बार जो है सेवन पॉइंट फाइव परसेंट की जो गिरावट आई है, जिसकी वजह से इकोनॉमी टेक्निकली रिसेशन में चली गई, तो उसके बाद से जो है वो एक काफ़ी जो नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस है उन्होंने थर्सडे को प्रोजेक्ट किया कि जीडीपी वो जो है वो ट्वेल्व मंथ जो कि मार्च में एंड होने वाली है उसकी जो कॉस्ट है वो होने वाली है टोटल 134.4 लाख करोड़ कांस्टेंट प्राइसेस पे, जो कि 7.7 परसेंट रिफ्लेक्ट कर रहा है लास्ट ईयर के फिगर से। मतलब जीडीपी में सिर्फ 7.7 परसेंट का ही कॉन्ट्रैक्शन होगा, ऐसा कहना है एनएसओ का। अब यहाँ पे एनएसओ ने एज्यूम किया है कि आउटपुट जो है वो एक तरह से बहुत ज़्यादा ही विगोरसली रिकवर होने वाला है थर्ड और जो फोर्थ क्वार्टर है। अब 16 परसेंट जो है अप्रैल से लेके सितंबर तक जीडीपी कॉन्ट्रैक्ट हो चुकी है ऑल टुगेदर। तो उसका मानना है कि जीडीपी जो है सिर्फ 10,400 करोड़ रुपए शॉर्ट है लास्ट ईयर के सेकेंड हाफ के फिगर से। तो इसके बाद जो है कोविड नाइन्टीन एक तरह से वैक्सीन का इनोकुलेशन स्टार्ट होने वाला है, तो जो कंज्यूमर का कॉन्फिडेंस है जो अभी पैसे खर्च नहीं कर रहा था या फिर जो बिजनेसमैन है जो बिजनेस एक्सपेंड नहीं कर रहा था, धीरे-धीरे उसमें भी कॉन्फिडेंस आएगा, तो जिससे कि आउटपुट अभी और भी ज़्यादा बढ़ सकता है। अब यहाँ पे जो इकोनॉमिक रियलिटी है कि एनएसओ का जो भी डिटेल्ड सेक्टोरियल आउटपुट फोरकास्ट है, साथ में जो ट्रेंड आ रहे हैं ग्राउंड लेवल एक्टिविटी से, अब यहाँ पे एक्सपेंडिचर साइड की बात करें या ग्रॉस वैल्यू एडेड मींस जैसे सपोज़ एक कोई, अ, कंपनी है वो कुछ, अ, प्रोडक्ट बनाती है तो उसका जो भी इनपुट कॉस्ट होगा उसके बाद जो उसका आउटपुट आएगा तो आउटपुट में से इनपुट को माइनस करेंगे तो वो कहलाएगा वैल्यू एडेड। तो जो ग्रॉस वैल्यू एडेड है across various industries point to the high degree of optimism. तो एक तरह से एनएसओ है वो बहुत ज़्यादा ही ऑप्टिमिस्टिक है, आशावादी है कि ये आगे चल के इंक्रीज़ होगा ही होगा। अब प्राइवेट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर जो सिंगल बिगेस्ट कंपोनेंट है जीडीपी को आगे लेने के लिए, आ, 50%, वो भी श्रंक हो रहा है 9.5% फुल ईयर में। अब 19% वो ऑलरेडी फर्स्ट हाफ में कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है। तो यहाँ पे, अ, ये बात यहाँ पे की जा रही है। अब यहाँ पे एनएसओ एक्सपेक्ट कर रहा है कि मैन्युफैक्चरिंग जो है सिर्फ 9.4% ही श्रंक होगी पूरे फ्यू-, अ, फिस्कल में, बट वो फर्स्ट हाफ में 20% ही, अ, गिर चुकी है। तो आप सेकेंड हाफ का देखना होगा। दूसरी तरफ बात की जाए, अ, component of trade, hotels, transport, communication, broadcasting, ये भी कॉन्ट्रैक्ट हो चुके हैं 21.4% और 12 मंथ में इतना ज़्यादा होने की, अ, एक तरह से आशंका है। तो, अ, यहाँ पे बात की जाए कि पेंडेमिक रिलेटेड जो रिस्ट्रिक्शन है उसकी वजह से काफ़ी हद तक प्रॉब्लम हुई है। अब गवर्नमेंट की जो स्पेंडिंग है वो भी ज़्यादा कुछ हद तक ज़्यादा नहीं है। अब एनएसओ जो है वो गवर्नमेंट का जो फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है वो देख रहा है कि वो 17% बढ़ने वाला है सेकेंड हाफ में, और जो फर्स्ट हाफ का कॉन्ट्रैक्शन है वो धीरे-धीरे ख़त्म हो जाएगा, वो एक दूसरे को जो है वो, अ, वॉइड कर देगा। अब यहाँ पे एनुअल जो फिगर है, अ, गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर का वो 5.8% की जो है वो ग्रोथ दिखाने वाला है। अब यहाँ पे बात की जाए कि नवंबर एंड का जो फिस्कल डाटा है वो शो कर रहा है कि गवर्नमेंट जो है उसने जो भी बजटेड अपना टारगेट रखा था रेवेन्यू कैपिटल एक्सपेंडिचर का जो गवर्नमेंट खर्च करने वाली थी उसको भी गवर्नमेंट पूरा नहीं कर पाई है। और अब दूसरी तरफ, अ, बात की जाए कि गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर वो बढ़ सकता है सेकेंड हाफ में अगर गवर्नमेंट इस ओर ध्यान दे। दूसरी तरफ एनएसओ ने एक केवीएट भी डाला है, उसमें एक पॉइंट ऐसा है कि हो सकता है कि जो एनएसओ के ये, अ, एस्टिमेट्स हैं उसको जो है रिवीजन करना पड़े, बिकॉज अपकमिंग इकोनॉमिक सर्वे और जो है वो ऑप्टिमिस्टिक अजम्पशन ना लेके जो है वो सोबर असेसमेंट भी दे सकता है, इकोनॉमी का एक जो है नीचे वाला असेसमेंट भी दे सकता है। नेक्स्ट ये जो आर्टिकल है इसमें बात की जा रही है कि वुमेन से ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि उनको जो है अपने घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, उनको किसी भी तरह की जो फ्रीडम है वो नहीं है। इस आर्टिकल में बात की जा रही है जो उन्नाव, हाथरस और अब बदायूं जो है वो वहाँ पे एक तरह से हॉरिफिक जो एलिजिड रेप और मर्डर का केस हुआ 50 ईयर ओल्ड आंगनवाड़ी वर्कर से, जो कि एक टेंपल में विजिट कर रही थी और इसके बाद से जो है उसको जो है डेथ, उसकी जो डेथ है वो हो गई। अब यहाँ पे पुलिस ने जो है वो पोस्टमार्टम और एफआईआर भी रजिस्टर इसमें नहीं की। जो कल्प्रिट थे प्रीस्ट और जो टू एसोसिएट, उनको अरेस्टेड किया गया थर्सडे नाइट को। तो स्टेट गवर्नमेंट ने बोला है कि उसमें स्टर्न एक्शन लिया जाएगा। बट यहाँ पे एक शौक की तरह एक चीज़ आई है कि सीनियर मेंबर जो नेशनल कमीशन फॉर वुमेन है उन्होंने फैमिली को विजिट किया, जिनका नाम है चंद्रमुखी देवी, और उन्होंने ऐसा बोला कि जो वुमेन को रात में कहीं भी नहीं निकलना चाहिए और अगर वो निकलते भी हैं so she should go with जो उनके चिल्ड्रन हैं या फिर किसी जो एडल्ट हैं उसके साथ ही बाहर जाना चाहिए। तो इस तरह का जो रिमार्क है वुमेन की सिचुएशन के ऊपर वो एक तरह से सोसाइटल जेंडर कंडीशनिंग को शो करता है। और यहाँ पे इनसेंसिटिव जो अटरेंस है, जो इस तरह से उन्होंने अपनी बात रखी है, वो एक तरह से उनका काम है वुमेन के राइट को अपहोल्ड करना, ना कि वुमेन को इस तरह की एक तरह से जो है वो इस तरह की सलाह देना जिससे कि जो एक प्रिमिटिव माइंडसेट को शो करता है कि लॉलेसनेस जो है उसको जो है एक तरह से सराहा जा रहा है, उसी के बारे में बोला जा रहा है कि कंडीशन ख़राब है बट आपको घर से बाहर नहीं निकलना है। वो उस कंडीशन को ठीक करने के बारे में बात नहीं की जा रही है, जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पुलिस पर्सनल की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कंडीशन को नॉर्मल रखने की, उसके ऊपर कुछ भी नहीं बोला जा रहा है। अब यहाँ पे वुमेन से ही ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि वो खुद अपनी जो वेल बीइंग है उसको इंश्योर करें, तो गवर्नमेंट का यहाँ पे कोई काम नहीं रह जाता। अब यहाँ पे वुमेन जो है वो बहुत सारे स्पेयर्स ऑफ लाइफ में इंक्लूडिंग जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी है वो इन स्टेटमेंट की वजह से एक तरह से वो बहुत ज़्यादा ही उनको क्रिटिसाइज़ किया जाता है, उनको पीछे रखा जाता है कि वो इन जो सेक्टर्स हैं उनमें काम नहीं कर पाएंगे। अब यहाँ पे इक्वल राइट मूवमेंट की बात की जा रही है कि वुमेन जो है वो ऐसा कोई भी काम नहीं है जो ना कर सके। Women are stop from going out whenever they want, they need to, day और नाइट। लेकिन यहाँ पे ये भी इम्पेरेटिव है कि सोसाइटी जो है वो एक तरह से जेंडर प्रेजुडिस, मतलब पहले से ही अपने मन में एक ऐसी धारणा बना लेती है कि जो वुमेन है उनकी ही एक तरह से यहाँ पे गलती है। तो गवर्नमेंट, पुलिस, फैमिली उनको प्रोवाइड करना चाहिए सेफ एनवायरनमेंट। इन 2019 में जो एनसीआरबी का डाटा है वो 88 रेप केस, केसेस रिकॉर्ड हो रहे थे इंडिया में डेली, और यूपी जो है वो सेकेंड हाईएस्ट नंबर 3065 केसेस रिकॉर्ड हुए थे। बट यहाँ पे जो ये केसेस हैं वो सिर्फ mere fraction of all the rape cases हैं, because बहुत सारे लोग जो हैं सोशल स्टिग्मा की वजह से जो वुमेन हैं वो जो है अपना केस रजिस्टर नहीं कराती हैं। अब यहाँ पे जो निर्भया इंसिडेंट हुआ था उसमें जो क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट था उसने भी रूल्स रखे थे स्ट्रिंजेंट पनिशमेंट के लिए क्राइम अगेंस्ट वुमेन, फिर भी कंटिन्यू है। तो यहाँ पे कुछ ऐसे इश्यूज़ हैं जिनको सबसे पहले एड्रेस करने की ज़रूरत है, जैसे कि patriarchal mindset to poor policing, gender parity और वुमेन जो हैं उनको वर्कफोर्स ज्वाइन करने के लिए बहुत ज़्यादा ही प्रेरित करना चाहिए। अब यहाँ पे एक डाटा दिया हुआ है अकॉर्डिंग टू सेंटर फॉर, जिसको आप अपने आंसर राइटिंग में यूज़ कर सकते हैं। According to centre for monitoring Indian economy data, women जो हैं वो 10.7% जो हैं तो टोटल और ओवर वर्कफोर्स की हैं और बहुत सारे लोगों की, बहुत सारी वुमेन की जो है जॉब कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से चली गई, बट जो मैन है उनकी जॉब तो वापस मिल गई, but women has not got their job. तो ये 2021 में एक तरह से ये एक सेम है, एक शर्म की बात है कि जब वुमेन जो है वो चाँद पे जा सकती हैं, बट वो एक तरह से चाँद पे जाने के लिए तैयार हैं, बट उनको जो है वो घर से बाहर नहीं निकलने दिया जा रहा नाइट में। तो ये एक तरह से बात यहाँ पे की जा रही है। नेक्स्ट ये जो आर्टिकल है उसमें बात की गई है जो सेंटर विस्टा प्रोजेक्ट है, जिसमें कि जो पार्लियामेंट की बिल्डिंग है और जो 51 जो मिनिस्ट्रीज़ हैं उसके डिपार्टमेंट्स हैं उनकी जो बिल्डिंग्स हैं उनको वहाँ पे जो है शिफ्ट किया जाना है सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के अंतर्गत, जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि गवर्नमेंट ने सारी जो पॉलिसीज़ हैं उनका, उनको जो है वो फॉलो किया है, तो सुप्रीम कोर्ट इस पर एक तरह से रोक नहीं लगा सकता। इस आर्टिकल का क्रक्स ये है कि गवर्नमेंट ने जिस तरह से उसकी जो टेंडर की प्रक्रिया की है उसमें कुछ कमियां यहाँ पे जो आर्टिकल का राइटर है उन्होंने गिनाई हैं, जैसे कि जो डिज़ाइनर को चूज़ करने की जब बारी आई तो गवर्नमेंट ने बहुत बड़ा थ्रेशोल्ड एक तरह से रखा कि एक जो कंपनी है, कंस्ट्रक्शन की कंपनी है, उसके पास टेक्निकली, टेक्निकली अवेलेबल बहुत सारे पर्सन होने चाहिए जो टेक्निकली सिचुएशन को मॉनिटर कर सकें। गवर्नमेंट ने जो है वो दूसरी तरफ कंपनी के साइज़ पे भी बहुत ध्यान दिया कि किस कंपनी को जो है वो इनवाइट किया जाना है। तो एक तरह से ये एक क्लोज्ड बिडिंग हो गई जिसमें कि प्री डिसाइडेड कुछ ही कंपनी जो है वो आगे आ सकी। अगर गवर्नमेंट ये, ये जो चीज़ है वो सभी के लिए ओपन कर देती तो हो सकता था कि यहाँ पे प्राइस भी कम लगता और जो है काफ़ी अच्छे जो लोग हैं वो आगे आ सकते थे। अगर जो गवर्नमेंट है वो एक तरह से जो European Council of Europe, Architects Council of Europe है, उन्होंने जब इस तरह की सिचुएशन को फेस किया था तो उन्होंने टर्नओवर की रिक्वायरमेंट को जो है वो ड्रॉप कर दिया था और उन्होंने जो क्वालिटेटिव सिलेक्शन क्राइटेरिया रखा था और जो यहाँ पे जो डिज़ाइन सर्विस है, प्रोजेक्ट डेवलपमेंट एंड मैनेजमेंट है, तो उस पर ज़्यादा फोकस करने की बात यहाँ पे की जा रही है। बाकी जो ये ग्राउंड ज़ीरो है इसको डिस्कस नहीं करेंगे। नेक्स्ट ये जो पेज है इसमें बात की गई है जो साउथ की न्यूज़ है, केरला का जो असेंबली का बजट सेशन है उसका एक स्ट्रॉमी स्टार्ट हुआ। दूसरा स्टेट इलेक्शन कमीशन ने अनाउंस किया है कि जो लोकल बॉडी इलेक्शन है आंध्र प्रदेश के उसके ऊपर यहाँ पे बात की जा रही है। नेक्स्ट यहाँ पे ये जो केस है ये, ये केस आजकल बहुत ज़्यादा ही इंक्रीज़ हो रहे हैं, जो youth ends life over loan app harassment. तो यहाँ पे जो सुसाइड का एक और केस आया है जिसमें कि राजन्ना सिरसिला डिस्ट्रिक्ट है, 24 ईयर ओल्ड यूथ, उसने अपनी लाइफ एंड कर दी। तो यहाँ पे बात की जाए कि इसमें कुछ ऐसे ऐप होते हैं कि वो कोई पर्सन जो है मनी डायरेक्टली बोरो कर सकता है विदाउट एनी कोलेट्रल, बट उसमें एक केस होता है कि वो जो लोन देने वाली कंपनी है वो पर्सन की पूरी जो डिटेल है, उसके जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको ट्रेस कर लेती है। उसके बाद जो उसके रिलेटिव्स हैं, फ्रेंड्स हैं या फिर उसके कोई कलीग्स हैं, उनको पर्टिकुलरली फ़ोन लगाया जाता है। उसमें एक्स और एक्सॉर्बिटेंट जो है वो इंटरेस्ट पहले तो चार्ज किया जाता है और अगर जो पर्सन है वो मनी जो है वो नहीं दे पाता है तो उसके बेसिस पे उसके उसके जो रिलेटिव्स हैं, फ्रेंड्स हैं, कलीग्स हैं, उनको फ़ोन लगा के जो है वो सेमिंग की जाती है। तो जिसके बेसिस पे जो है ये जो यूथ है उसने उसकी जो डेथ है वो हो गई। अब यहाँ पे सबसे बड़ी कमी है कि गवर्नमेंट का कोई पॉलिसी इंटरवेंशन नहीं है। यहाँ पे जो कोई भी कंपनी है वो ऐसा काम अपना कॉल सेंटर ओपन करके कर सकती है आधार कार्ड के बेसिस पे। तो यहाँ पे प्राइवेसी का सबसे बड़ा इशू है और किसी भी तरह का जो है यहाँ पे रेगुलेटरी फ्रेमवर्क नहीं है जिसके बेसिस पे जो मनी है प्रोवाइड करने वाली कंपनी अगर विदाउट कोलेट्रल भी प्रोवाइड कर रही है तो उसको रेगुलेट किया जा सके कि उसके पास वो मनी कहाँ से आया लोगों को जो है वो देने के लिए। ये बात भी यहाँ पे नहीं की जा रही है। अब यहाँ पे नेक्स्ट बात की जाए कि Delhi asked Beijing to allow crew changes for stranded sailors. जो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की सिचुएशन स्टार्ट हुई थी तो उस टाइम से ही जो 23 इंडियन सेलर्स हैं वो एक तरह से अपने जो बोट है या जो उस शिप है उसमें फंसे हुए हैं और जो चाइना है उसको एक तरह से उधर पे स्ट्रैंडेड किए हुए हैं जिसके बेसिस पे वो वापस नहीं आ पा रहे हैं इंडिया में। अब नेक्स्ट यहाँ पे बात की जाए तो SC to hear plea against confession. अब यहाँ पे एक बात की गई है जो क्रिश्चियन रिलीजन है उसमें एक तरह से जो लोग हैं उनको प्रीस्ट के सामने, क्लेरिक के सामने अपना जो है वो कन्फेशन करना होता है, जिसके बेसिस पे ये कंपलसरी प्रैक्टिस है जो राइट टू प्राइवेसी को वॉयलेट करती है। यहाँ पे एक प्ली जो ग्रुप ऑफ वुमेन ने लगाई है सुप्रीम कोर्ट में, उसके बेसिस पे यहाँ पे चीफ जस्टिस का कहना है कि ये जो केस है क्या वो उनके एम्बिट में आता है, क्या ये कोई रिलीजियस कस्टम तो नहीं है। तो उसके बेसिस पे जो इंडिया के जो लॉ ऑफिसर हैं, सॉलिसिटर जनरल हैं तुषार मेहता, उन्होंने अपनी बात रखते हुए कहा कि ये जो है पर्सनल लॉ और कस्टम्स जो हैं कम्युनिटीज़ जैसे बोहरा मुस्लिम्स और पारसीज, अगर जो सुप्रीम कोर्ट उसमें इंटरवीन कर सकता है तो इसमें क्यों नहीं। अब यहाँ पे जो लीगल एम्बिट है वो केरला हाई कोर्ट में पहले से ही इसके ऊपर जो है वो केस चल रहा है, तो वहाँ केरला हाई कोर्ट के जो जजेस हैं उनको सिचुएशन काफ़ी अच्छे से ये पता है। अब यहाँ पे बात की जाए कि जो कन्फेशन करना होता है उसके बेसिस पे अगर कोई पर्सन जो है अपनी बात रखता है जो अ, अ, जो वहाँ के जो फादर होते हैं चर्च के उनके सामने, तो जिसके बेसिस पे प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, उसकी जो प्राइवेसी है वो हार्म हो सकती है, जिसकी वजह से जो मेंटल टॉर्चर, सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन किया जा सकता है और उसको जो है एक तरह से वॉलेंट्री किया जाना चाहिए। ये अभी कंपलसरी है कि कोई भी पर्सन को जो है वो कन्फेशन करना होगा। अब यहाँ पे youth kill endangered dolphin in UP. अब बहुत ही ये सैड बात है कि जो यूथ जो है मतलब उन्होंने जो नेशनल एक्वेटिक एनिमल है जो कि डॉल्फिन रिवर गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन है, उसको एक तरह से उन्होंने उसको देखा और उसको जो है वो लखनऊ में उसको मार दिया। उनके अगेंस्ट जो है वो एफआईआर लॉन्च भी की गई है। बट ये जो एक्ट है उसके उसके बेसिस पे यहाँ पे जो क्रिमिनल माइंडसेट है यूथ का अगेंस्ट द जो एनिमल्स हैं या जो एक्वेटिक एनिमल हैं अपने खुद के मतलब एक तरह से देखा जाए तो मज़े के लिए उन्होंने उसको डॉल्फिन को किल कर दिया। वो एक एंडेंजर्ड एनिमल है और वो नेशनल एक्वेटिक एनिमल है और उसको कुल्हाड़ी से एक तरह से मार दिया गया। अब जो नेक्स्ट पेज है उसमें वर्ल्ड की जो न्यूज़ है उसके ऊपर बात की गई है। डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि उनका पूरा फोकस रहेगा कि स्मूथ जो ट्रांजिशन हो ट्वेंटी जनवरी को जो होने वाला है और प्रेसिडेंट जो है वो भी अटेंड नहीं करने वाले हैं। जो ये मीट है, जो स्वेयरिंग इन सेरेमनी होगी उसको जो है वो मीट नहीं करने वाले हैं। अब यहाँ पे प्रिवेंटिंग न्यूक्लियर लॉन्च, यहाँ पे बात की जाए US House Speaker Nancy Pelosi said on Friday she spoke with nation's top military leader about ensuring that an unhinged President Donald Trump, मतलब प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के बारे में बात की जा रही है यहाँ पे कि वो एक तरह से उन पे कोई भरोसा नहीं किया जा सकता, वो कोई न्यूक्लियर अटैक ना कर पाएँ अपने फाइनल डेज ऑफ ऑफिस में। उन्होंने chairperson of the Joint Chiefs of Mike Mark Milley से भी बात की है कि क्या प्रिकॉशंस लिए जा सकते हैं कि अगर डोनाल्ड ट्रंप किसी इस तरह का कोई डिसीज़न ना ले लें जिससे कि न्यूक्लियर लॉन्च किया जा सके। अब नेक्स्ट यहाँ पे बात की जा रही है कि स्विगी के बारे में बात की जा रही है। स्विगी और जो इंस्टाकार्ट उसका जो कि एग्रीगेटर है जो कि प्रोवाइड करता है home to home delivery service, उनका जो इनपुट टैक्स क्रेडिट का 27.5 करोड़ का एक फ्रॉड है, तो उसके ऊपर यहाँ पे जो गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स जो है वो इनके द्वारा ले लिया गया। एक तरह से फेक क्लेम इनने किया इनपुट टैक्स क्रेडिट का।
इनपुट टैक्स क्रेडिट क्या होता है? अगर कोई पर्सन जो है लेट सपोज़ उसने एक मशीन परचेस की है एक प्रिंटिंग प्रेस बनाने के लिए और मशीन की कॉस्ट जो है वो टेन थाउजेंड रुपीज़ है, लेट से वो ट्वेल्व परसेंट उस पर टैक्स दे चुका है तो ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ वो टैक्स ऑलरेडी पे कर चुका है। अब उस मशीन की हेल्प से अगर वो कोई चीज़ बनाता है तो लेट से वो अगर उसमें वन लाख रुपीज़ अर्न करता है और उसके बेसिस पे गवर्नमेंट को वो जो है जीएसटी पे करता है लेट से फाइव थाउजेंड रुपीज़, तो अब वो जो मशीन है उसने पहले ही मशीन को परचेस करते समय ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ पे कर चुका है, तो बाकी के अब उसको गवर्नमेंट को सिर्फ थर्टी एट हंड्रेड रुपीज़ ही पे करने पड़ेंगे। तो इसको बोला जाता है इनपुट टैक्स क्रेडिट। मतलब जो टैक्स है उसके ऊपर फिर से टैक्स नहीं लगाया जाता अगर आप पहले से ही टैक्स पे कर चुके हैं। तो ये कंडीशन यहाँ पे बन रही है। अब ये स्पोर्ट पेज है, इसको डिस्कस नहीं करना है। दूसरा जो बैंक स्टाफ है वो सीक कर रहा है कि उनको प्रायोरिटी देना चाहिए कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन के दौरान, जिससे कि उनका जो काम है वो काफ़ी सीमलेसली चल सके, बिकॉज़ पब्लिक से सबसे ज़्यादा कनेक्शन जो है वो बैंक स्टाफ का, पुलिस पर्सनल का सबसे ज़्यादा एक तरह से रहता है। तो उनका कहना है कि उनको वैक्सीन जो है वो प्रोवाइड की जानी चाहिए। Thank you very much.